Hello and welcome to telly express. दोस्तों, सीरियल अनुपमा में आ चुका है सबसे बड़ा twist, क्योंकि सामने आ चुकी है Anuj के आद्या, उसकी बेटी। देख लिया है Anuj ने आद्या को, और अब क्या होगा? किस तरीके से यहाँ पर आद्या की असलियत और आद्या क्यों थी गायब, चलेगा पता Anuj को। चलिए पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे, लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, आप ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सीरियल अनुपमा में अब आप सबको ये देखने को मिलेगा कि आद्या जो कि Anuj के सामने आ चुकी है, जो अब इंडिया में ही रह रही है, उसकी सच्चाई आएगी Anuj के सामने कि वो जानबूझकर Anuj से दूर हुई थी। उसको पता था उसके पापा की हालत क्या है, लेकिन फिर भी उसने अपने पिता पर जरा सा तरस नहीं खाया। Anuj और अनुपमा उसे दोनों रोकने की कोशिश करेंगे। अनुपमा उसको हाथ जोड़कर बोलेगी कि देखो तुम्हारे पापा की क्या हालत हो गई है, तुम्हें दिक्कत मुझसे है ना, मैं दूर चली जाती हूँ तुम दोनों की जिंदगी से, लेकिन अपने पापा के साथ ऐसा मत करो, वो तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। ऐसे में आद्या कहेगी कि नहीं, वो सिर्फ एक इंसान से प्यार करते हैं और वो सिर्फ आप हो, वो सिर्फ आपके साथ रहना चाहते हैं और मुझे इनके साथ अब नहीं रहना है, मुझे इनके साथ कोई भी रिश्ता नहीं रखना है। आपने मेरे और मेरे पापा की अच्छी खासी जिंदगी में आग लगा दी। जिसके बाद यहाँ पर सबसे बड़ा राज भी खुलेगा। जी हाँ, आपको बता दें कि आद्या किसी और के साथ नहीं बल्कि मालती देवी के साथ ही रह रही होगी और ये सच्चाई भी वो बोल देगी। आद्या ये बोल देगी Anuj और अनुपमा को कि मैं अपनी जिंदगी में खुश हूँ, मैं अपनी दादी के साथ रह रही हूँ, किसी गैर के साथ नहीं रह रही। जैसे ही वो दादी बोलेगी, अनुपमा समझ जाएगी कि ये मालती देवी की बात कर रही है और ऐसे में अनुपमा उससे पूछेंगी कि तुम उनके साथ क्यों रह रही हो, वो तो तुम्हें मुझसे और Anuj से हमेशा से अलग करना चाहती थी। ऐसे में आद्या बोलेंगी कि ये तो आप भी चाहती थी ना, आप दोनों एक साथ जियो या मरो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये सुनकर अनुपमा एक थप्पड़ जड़ देगी आद्या को और उसके बाद Anuj की हालत और ज्यादा खराब हो जाएगी। अब देखना ये होगा कि क्या अनुपमा आद्या को सही रास्ते पर ला पाएगी या नहीं। क्या लगता है आपको? आप हमें कमेंट्स में जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।